जी अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, lecture 9 स्टार्ट करते हैं। अच्छा, अ, कल हम बात कर रहे थे कि, अ, अगर कोई भी हम खर्चा करें ना और वो खर्चा मुख्तलिफ हेड्स के अंदर हमें बेनिफिट दे तो उस खर्चे को उन हेड्स पे पोर्शन करना पड़ता है। जैसे पहली लाइन पढ़ें, इधर हमने पढ़ा था any expenditure that is incurred for a particular class shall be allocated to that class. इसका मतलब था सैलरी, वो जो ऊपर वाले सवाल में गिवन थी। फिर था common expenditure, common deductions, common allowances which relates to business, including final business, including exempt income, जैसे एग्रीकल्चर इनकम है, shall be allocated to each class of income according to following formula. और फिर आगे फॉर्मूला बताया था। ये ग्रॉस रिसीट का मतलब था, आ, अभी खर्चे माइनस नहीं हुए, यानी सेल की बेसिस पे हमने खर्चों को पोर्शन करना था। ओके, और आगे कॉमन एक्सपेंडिचर की डेफिनेशन थी, that is not clearly allocable to any class of income, जो कि किसी क्लास ऑफ इनकम से क्लियरली एलोकेबल नहीं है, तो उसको हमने कहा था कॉमन एक्सपेंडिचर। अच्छा, एक नीचे लाइन है पॉइंट थ्री की आखिरी, ये ऐसे ही उसने डाल दी हुई है क्योंकि आपको ज़्यादा इस चीज़ का कॉन्सेप्ट सीए फाइनल में आएगा। बहरहाल जितनी हो सकी मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। तो अब एक बंदा मैक्सिमम कितनी इनकम्स कमा सकता है? कोई आपसे सवाल पूछे एक बंदा मैक्सिमम कितनी इनकम्स कमा सकता है, तो इन दिस रूल, इस रूल में class of income means Pakistan and foreign source income. एक बंदा पाकिस्तान की इनकम भी कमा सकता है और कल हमने देखा था बाहर के मुल्क में जाके इनकम भी कमा सकता है। और आगे एक बंदा कौन-कौन सी इनकम्स फर्दर कमा सकता है? सैलरी भी कमा सकता है, बिजनेस भी कमा सकता है। अ, यार ये क्या लिखा हुआ है, income from speculation business, income from speculation business. ये ना बिजनेस की दो कैटेगरीज हैं। इधर अगर आप देखो, ये, ये बिजनेस की दो कैटेगरीज हैं। एक है स्पेकुलेशन बिजनेस, इधर कुछ नहीं लिखा हुआ, तो ये होगा नॉन स्पेकुलेशन बिजनेस। सर अब इसमें क्या फर्क है? अभी तक तो हम बिजनेस एक ही समझ रहे थे, तो भाई थोड़ा वेट कर लें, बिजनेस के चैप्टर में दोनों की डेफिनेशन मैं पढ़ाऊंगा। ये कुछ सट्टेबाजी का बिजनेस होगा, स्पेकुलेशन, देखेंगे इसको, प्लीज अभी कुछ सवाल ना पूछिएगा मेरे से इस बारे में। आगे income chargeable under the capital gain, income under the head income from other source, income exempt from tax, जैसे एग्रीकल्चर है, इनकम चार्जेबल है separate block, separate block income. Um, कल हम एक नया चैप्टर शुरू करेंगे, उसका नाम है इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी। तो उसमें भी डिविडेंड की तरह सेपरेट रेट है।
तो फिर मैं उसी वक्त बता दूंगा एक दो दिन में कि सेपरेट रेट वाली इनकम और फाइनल टैक्स में फर्क है, ठीक है। तो सेपरेट ब्लॉक की मिसाल फिलहाल मैं ऐसे ही अपने समझने के लिए इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी लिख लेता हूं, इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी। लेकिन प्लीज अभी आप परेशान ना हो, इंशाल्लाह बड़ी डिटेल से बात होगी, कल परसों में ये कवर हो जाएगा कि सेपरेट रेट इसके कैसे हैं, न्यूमेरिकल्स करेंगे इंशाल्लाह। और income falling under final tax regime, इसकी मिसाल लिख लें डिविडेंड इनकम। अब सवाल यह है कि हेड्स ऑफ इनकम भी यहां लिख दिए, salary, business, capital gain, other source, heads of income भी यहां लिख दिए और साथ उसने बाकी चीजें भी बता दी, ठीक है। अब जब साथ उसने मेरे भाई बाकी चीजें भी बता दी काफी सारी, तो बस अब जहन में याद रख लेना, salary, business, capital gain, other source, exempt income, separate block income और फाइनल टैक्स इनकम। तो एक बंदा मैक्सिमम ये इनकम्स कमा सकता है पाकिस्तान में। अच्छा, ये कितनी नजर आ रही है आपको? A B C D E F G H, कितनी बन गई? आठ, लेकिन ये सोलह है। कैसे? अगर ये पाकिस्तान में कमा रहा है तो आठ ये हो गई, ये सारी इनकम्स बाहर के मुल्क में भी कमाई जा सकती हैं। तो असल में ये सोलह इनकम्स हैं। तो कहते हैं अगर आप कोई खर्चा पोर्शन करो ना तो ज्यादा से ज्यादा इन हेड्स में अपोर्शनमेंट हो सकती है, लेकिन सैलरी में हम आने वाले दिनों में आगे पढ़ेंगे अपोर्शनमेंट नहीं होती, असल में सैलरी में खर्चे माइनस करने की इजाजत नहीं होती। बहरहाल प्लीज इसको वक्त के साथ देखेंगे, ऐसी किसी के जहन में कुछ सवाल आते तो इसलिए मैंने एड्रेस कर लिया कि विद the time इंशाल्लाह हम चीजें देखेंगे। आज जहां तक चीज की जरूरत होती है इस चैप्टर में चलते हुए उस हद तक मैं बता देता हूं, उससे आगे अगर नहीं बताता तो आने वाले दिनों में इंशाल्लाह डिस्कस हो जाएगी। ओके, ये बात कल हमने पढ़ी थी यार, while allocating expenses, expenses allocate करते हुए nature and source of each class must be considered. उसकी नेचर देखनी चाहिए, उसकी सोर्स देखनी चाहिए। आमतौर पे मेरे भाई हम नेचर और सोर्स वगैरह नहीं देखते, आमतौर पे ना हम सेल देख लेते हैं। तो खर्चे पोर्शन करने पड़े ना, तो हम आमतौर पे ना सेल की बुनियाद पे, जिस तरह कल हमने किए थे, सेल की बुनियाद पे खर्चे पोर्शन कर देते हैं, बजाय कि उसकी नेचर और सोर्स देखें। तो वो बहरहाल अगर आपको सेल वगैरह अवेलेबल ना हो किसी वजह से अभी, ये सेल की बुनियाद पे आपके ख्याल से पोर्शन करना बेहतर नहीं है, तो फिर आप नेचर और सोर्स देखो। कैसे? मिसाल इसकी ले लो, जहां सेल अवेलेबल ना हो, आपने ग्राउंड फ्लोर में दुकान बनाई हुई है, फर्स्ट फ्लोर पे आप खुद रह रहे हैं, अब घर में तो सेल हो नहीं रही, अब किसी ना किसी और बुनियाद पे देखना पड़ेगा, अब नेचर देखनी पड़ेगी। नेचर क्या होगी? दुकान पे तो आठ एसी चलते हैं, दुकान पे ज्यादा बिजली चलती है, दुकान 24 our open है, कोई मेडिकल स्टोर ऑफर्स करो, और घर में तो एसी एक ही चलता है, वो भी रात को जब सोने लगते हैं तब चलता है। तो फिर नेचर देख के आप डिसाइड कर लो कितना खर्चा किसको एलोकेट करना है।
अच्छा, इधर मुझे आप बता सकते हो जो कल हमने एग्जांपल की है, इसमें खर्चों को किस बेस पे पोर्शन किया था? हाँ, एक्सेलेंट। कल हमने खर्चों को पोर्शन किया था सेल की बेस पे। सात लाख थी कनाडा की सेल, उसमें पैंतीस सौ के खर्चे माइनस किए थे, और तीन लाख थी पाकिस्तान की सेल, उसमें आपने माइनस किए थे पंद्रह सौ के खर्चे। ज्यादा सेल वाले को पांच हजार में से ज्यादा हिस्सा दिया था और कम सेल वाले को, ये उम्मीद है आपने सवाल किया होगा घर में, और कम सेल वाले को पांच हजार में से कम हिस्सा दिया था। कल याद है हमने इस बुनियाद पे एलोकेशन की थी। तो what were the basis of my allocation in yesterday's class? Basis were on the basis of sale. कल हमने सेल की बेस पे एलोकेशन की थी। क्लियर? अब पढ़ो the basis of allocation. आमतौर पे सेल की बेस पे पेपर में कराया करेगा। The basis of allocation of expenditure, खर्चों को अपोर्शन करने की बेसिस, या डिडक्शंस या अलाउंसेस, ये भी खर्चे होते हैं, should be certified by a CA. खर्चे अपोर्शन कर रहे हैं ना तो सीए से साइन करवाओ। क्या मतलब? आप ये वर्किंग करो जो कल मैंने आपको करके दी थी, आप वर्किंग करो और वर्किंग करके सीए से इसके ऊपर साइन करवाओ कि सीए तुम चेक कर दो और हमें सर्टिफिकेट बना के दे दो। जैसे मेडिकल सर्टिफिकेट नहीं बनता, लोग बूढ़े हो जाए तो ड्राइविंग के लिए मेडिकल सर्टिफिकेट बनता है, ऐसे सीए से एक सर्टिफिकेट बनवा लो कि ये वर्किंग सही है। अच्छा, the basis of allocation of expenditures, इसको ना कॉमा कॉमा इग्नोर करके पढ़ते होते हैं, अगर घर में पढ़ना हो ना तो जरा बात अच्छी समझ आ जाती है। कैसे? The basis of allocation of expenditure should be certified by CA. इस तरह पढ़ते हैं ना तो अच्छा समझ आ जाता है। और अ कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटेंट, ठीक है जी, कोई मसला नहीं। आ, ये जो सर्टिफिकेट है ना, this certificate, certificate कौन सा? जो सीए ने बना के दिया, जिस पे साइन किए हैं कि आपकी कैलकुलेशन सही है। असल में ये आप कैलकुलेशन करोगे पिछले सफे वाली सारी, और ये कैलकुलेशन करके सीए के एक दफा साइन करवा लोगे। This certificate shall be accepted by the commissioner, और कमिश्नर इस सर्टिफिकेट को मान जाएगा सही। This certificate shall be accepted by commissioner unless there is a significant variation from allocation. Unless के there is significant variation from allocation. क्या मतलब सिग्निफिकेंट वेरिएशन? सिग्निफिकेंट वेरिएशन होती है यार प्लस माइनस टेन परसेंट। क्या होती है सिग्निफिकेंट वेरिएशन बोलो? प्लस माइनस टेन परसेंट। अच्छा मुझे बताओ कि इधर करेक्ट जवाब क्या है? पंद्रह सौ। फर्ज करो ये है, चलो इधर ही ले लो, इधर ही लिख लेते हैं। फर्ज करो करेक्ट जवाब है छह हजार और सीए ने जो सर्टिफिकेट बना के दिया उस पर उसने कैलकुलेशन करके दी फिफ्टी एट हंड्रेड की। अब कमिश्नर ने जब चेक किया तो जवाब आया छह हजार, सीए ने जब कैलकुलेशन करके दी तो वो जवाब आया फिफ्टी एट हंड्रेड। तो जब कमिश्नर ने सीए को बुलाया, कमिश्नर ने सीए को कहा यार छह हजार जवाब आ रहा है खर्चों का एलोकेट करके फॉर्मूला लगा के, तूने छह हजार की जगह फिफ्टी एट हंड्रेड खर्चे क्यों लिखे हुए हैं? सीए कहेगा सर ये थोड़ा बहुत है चलता है। वो थोड़ा बहुत क्या मार्जिन ऑफ एरर एक्सेप्टेबल है, वो है टेन परसेंट। मुझे बताओ एक्चुअल खर्चा कितना है? छह हजार। छह हजार का कैलकुलेटर के बगैर बताओ दस परसेंट, छह सौ।
Six hundred.
छह सौ एक मटीरियलिटी लेवल है हमारा, यानी छह सौ तक की गलती खैर है, हो सकती है, इंसान है। तो इन दोनों में डिफरेंस देखो, छह हजार और फिफ्टी एट हंड्रेड में दो सौ रुपए का, तो दो सौ की एरर है, खैर है यार, हो सकती है, थोड़ा बहुत कैलकुलेशन में प्लस माइनस चल सकता है, कोई मसला नहीं। ये जब सेल पे एलोकेशन कर रहे हो ना तब तो मसला नहीं आता, तब सीए भी सही फिगर निकाल देता है। फटा पता है कब पड़ता है? जब घर वाला मसला आए। जब घर वाला मसला आए तो घर में एक एसी चल रहा है, नीचे सात एसी चल रहे हैं, फिर कमिश्नर चेक करता है आके किसी तरीके से। फिर वो अगर सीए की राय कुछ और हो, कमिश्नर की राय कुछ और हो और उसमें दस परसेंट से ज्यादा का डिफरेंस हो, फिर सीए की क्लास ली जाती है, यार तूने सही काम क्यों नहीं किया। आप बता दो, ये जो सीए की कैलकुलेशन है इसके साथ मैं लिख सकता हूं एक्सेप्टेबल, ये सीए की कैलकुलेशन एक्सेप्टेबल है, do you agree? और अगर ऐसा होता कि <clears throat> correct जवाब होता छह हजार जो कमिश्नर ने निकाला है खर्चे पोर्शन करके, और <clears throat> CA ने जो सर्टिफिकेट दिया है उसमें जवाब होता पांच हजार, सॉरी करेक्ट जवाब होता छह हजार, सीए का जवाब होता पांच हजार। आप बताओ ये एक्सेप्टेबल है सीए वाली figure? Not acceptable. Not acceptable है, इस पे सीए की क्लास बनती है, इस पे सीए की क्लास बनती है क्योंकि this is not acceptable, ये खतरे का साइन है। सीए तुम्हें शर्म नहीं आती सही कैलकुलेशन करते? कमिश्नर के मुताबिक छह हजार आ रहा है और तुम्हारे मुताबिक पांच हजार आ रहा है, तो छह हजार का बताओ दस परसेंट छह सौ, पांच हजार और छह हजार में डिफरेंस
Six hundred. Ten, uh, one thousand.
One thousand, तो वन थाउजेंड डिफरेंस तो अच्छा खासा है, टेन परसेंट से ज्यादा है। तो इस पे फिर सीए को मेरे ख्याल से ना पनिशमेंट बनती है, और उसका सर्टिफिकेट एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। जल्दी करो यार, आगे चलना है फिर।
चलें जी, आप पढ़ो यार। This certificate shall be accepted by commissioner, ये कमिश्नर सर्टिफिकेट मान लेगा अनलेस सिग्निफिकेंट वेरिएशन हो। अगर सिग्निफिकेंट वेरिएशन हो फिर नहीं मानेगा। सिग्निफिकेंट वेरिएशन क्या होती है? 10% प्लस, यानी 6000 हो तो 6600 तक एक्सेप्टेबल है, या 6000 हो तो 5400 तक भी एक्सेप्टेबल है, 10% माइनस भी एक्सेप्टेबल है। ओके, अच्छा, अब ये एक लाइन है, ये पॉइंट थ्री के आखिर में आपको छुड़वाई थी। Where a person is earning net commission or brokerage, then his gross profit will be taken as turnover. फिर उसका जो ग्रॉस प्रॉफिट होगा आ, वो आ, समझा जाएगा उसका टर्नओवर। तो हाँ ठीक है यार, इसको मैं नहीं एक्सप्लेन करा, सॉरी, इसको मैं नहीं एक्सप्लेन करा, ये आपके लेवल की चीज़ नहीं है कमीशन इनकम्स वगैरह की टैक्सेशन, तो इसको आप इग्नोर कर दें। हाँ बस थ्योरी की हद तक याद कर लीजिएगा। असल में आ, कोई बंदा ना अगर थोड़ा सा समझ लो ऐसे ज़रा याद रखने के लिए ना कुछ, क्योंकि न्यूमेरिकली तो आ नहीं सकता आपके सिलेबस में, तो थोड़ा सा समझने के लिए मैं कोशिश करता हूँ अगर आपको कुछ याद रह जाए इसमें से, वरना न्यूमेरिकल कराएंगे तो 10-15 मिनट लग जाएंगे, बाद में एंड पे यही कहना है कि न्यूमेरिकली आएगा नहीं। आ, कुछ लोग जो कमीशन कमाते हैं ना, तो आपको पता है वो दूसरों के लिए आ, चीजें बेचते हैं और बेच के फिर सारे पैसे अपने पास नहीं रख लेते। जो लोग कमीशन पे काम करते हैं ना, वो मिसाल के तौर पे आप हो, कॉलेज वाले कहते हैं कुछ स्टूडेंट आप लेके आओ, हम आपको नया एएफसी में स्टूडेंट लेके आओ, हम आपको कमीशन देते हैं। तो अब आप उसकी सारी फीस अपनी जेब में नहीं रखोगे, आप उसकी फीस का कुछ परसेंटेज कॉलेज से डिसाइड हो जाएगा, वो थोड़ा पांच दस परसेंट वो रख लोगे, बाकी असल फीस तो कॉलेज की होगी, ठीक है। तो अगर आपकी टैक्सेशन पेपर में आ जाए तो फिर आपके लिए ग्रॉस प्रॉफिट देखा जाएगा, यानी जो आपको कमीशन मिला वो देखा जाएगा, ठीक है। तो ग्रॉस प्रॉफिट का लफ्ज क्यों है? क्योंकि लोग सेल ऑफ गुड्स में भी ये एग्रीमेंट करते हैं, but please leave it, there is no need to go in detailed बहस। अम, थोड़ा सा हिम्मत करके ना बस रट्टा सा मार लें। Where a person is earning net commission, net commission का मतलब है बचा कुछ पैसे आपको मिलेंगे, आपको कोई पूरी फीस नहीं मिल जाएगी कॉलेज की उस बच्चे की जो आपने रिकवर कराई है। Where a person is earning net commission or brokerage, then his gross profit will not be, will be taken as turnover. फिर आपकी सेल क्या होगी, वो जो बचा कुचा ग्रॉस प्रॉफिट आपको मिला है। बहरहाल मत सोचिएगा इसमें ग्रॉस प्रॉफिट क्या है, बड़ी डिटेल से मैं बहस कर सकता हूं, लेकिन उसकी जरूरत नहीं है। क्रैम it. अगर कोई मुझे ग्रुप में इससे सवाल पूछेगा कि सर इसका मतलब बता दें, तो मैं उसको ये तस्वीर खींच के भेज दूंगा कि मैंने यहां ये लिख दिया था, बस। ओके, चलें जी आगे, फेयर मार्केट वैल्यू, छोटे छोटे कुछ सेक्शन रह गए हैं, इनको करते हैं। अच्छा, आपके जहन में एक सवाल आ सकता है यार, यहाँ तक ना कुछ पास्ट पेपर है, चलो पहले वो करते हैं। यार ये अपोर्शनमेंट का सवाल ढूंढो, कहीं आ रहा है, एक दफा आया हुआ है। Question number 5, what do you understand by the concept apportionment of expenditures as explained in income tax ordinance? एक ये सवाल आया हुआ है, what do you understand by apportionment of expenditures? और एक और सवाल भी है ऊपर, discuss under what circumstances an expenditure incurred by a person, एक बंदे ने खर्चा किया है, are required to be apportioned for purpose of claiming deduction. Claim deduction पता है क्या मतलब होता है? लिखें, क्लेम डिडक्शन का मतलब होता है हम टैक्स वालों को कह रहे हैं हमें खर्चा माइनस करने दो। जल्दी लिखो, किताब पे लिखा करो अगर किताब आ गई है, वैसे आ जाएगी एक दो दिन में। क्लेमिंग डिडक्शंस का मतलब लिखो, या दो तीन चार दिन में। क्लेमिंग डिडक्शंस का मतलब लिखो, हम टैक्स वालों को कह रहे हैं हमें खर्चा माइनस करने दो, क्लेम माइनस करने दो, मैं दावा कर रहा हूं ये मेरा खर्चा है, मेरे पास इसका सबूत भी है। ओके चलो जी अब पढ़ो। Discuss under what circumstances, circumstances बताओ। Discuss under what circumstances an expenditure incurred by a person required to be apportioned. खर्चे कब कब अपोर्शन किए जा सकते हैं, सरकमस्टांसेस बताओ। खर्चे कब कब अपोर्शन किए जा सकते हैं, सरकमस्टांसेस बताओ। जी हजरात, सरकमस्टांसेस बताएं कि खर्चे कब कब अपोर्शन किए जा सकते हैं। तीन सरकमस्टांसेस हैं।
Okay, where expenditure relates to कमाना of more than one head of income, या हेड ऑफ इनकम की इनकम भी कमा रहे हैं और फाइनल टैक्स की इनकम भी कमा रहे हैं, और या किसी और पर्पस के लिए भी यूज करें और हेड ऑफ इनकम की इनकम भी कमा रहे हैं, तो इन तीन सूरतों में खर्चे अपोर्शन किए जा सकते हैं। इन तीन सूरतों में खर्चे अपोर्शन किए जा सकते हैं। ओके, आपको क्या समझ आता है अपोर्शनमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर से? तो what do you understand by term, by the concept apportionment of expenditure? तो सेक्शन 67 की हेडिंग देखो, यही है अपोर्शनमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर्स या अपोर्शनमेंट ऑफ डिडक्शंस। अच्छा, आपके जहन में एक सवाल आ सकता है कि सर ये अगले सफे पे रूल भी तो है ना एक, ये तो सेक्शन है, सेक्शन और रूल में क्या फर्क है? असल में ना लॉ में दो चीजें हैं, एक है इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस 2001 और दूसरा है इनकम टैक्स रूल्स 2002। तो ये मुशर्रफ के जमाने में आया था इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस 2001, तो उससे अगले साल फिर इसको एक्सप्लेन करने के लिए रूल्स भी आ गए थे। तो अगर आपसे कोई पूछे, लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं। अगर आपसे कोई पूछे कि आपके सिलेबस में क्या है, आप कहेंगे इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस के थोड़े से सेक्शंस हैं, इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस में सेक्शंस भी हैं और इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस में शेड्यूल्स भी हैं। इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस में सेक्शंस भी हैं और इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस में शेड्यूल्स भी हैं, और इनकम टैक्स रूल्स में रूल्स हैं। इनकम टैक्स रूल्स 2002 में रूल्स हैं। ओके, अब मेरे भाई अगर सवाल साइलेंट हो कि अपोर्शनमेंट ऑफ डिडक्शंस के बारे में बस बता दें और 3-4 नंबर का सवाल हो, तो फिर हमें सेक्शन लिखना काफी है, क्योंकि वो जो मेन चीज है ना वो सेक्शन में लिखी हुई है, ये कि किन किन सिचुएशंस में खर्चे अपोर्शन कर सकते हैं। और अगर कभी पेपर में, आ, साथ ये भी पूछ ले कि रूल्स की रोशनी में भी बताएं, फिर ये भी हमें लिखना पड़ेगा। लेकिन मेरे ख्याल से ये जो रूल्स की रोशनी में बताना है ये कोई अलग से 5-6 नंबर का फिर सवाल बनेगा, तो इसलिए नॉर्मली 3-4 नंबर का सवाल आता है, उसमें फिर आप सेक्शन ही लिख के आएंगे, अनलेस के रूल्स के बारे में स्पेसिफिकली पूछ ले। ग्रॉस रिसीट की डेफिनेशन पूछ सकता है, कॉमन एक्सपेंडिचर की डेफिनेशन अलग से पूछ सकता है, अ, इस तरह की चीजें एक एक दो दो नंबर की इसके बीच में से निकाल के पूछ सकता है। जी
क्वेश्चन नंबर
यार क्वेश्चन नंबर फाइव सिक्स मार्क्स के बड़ा पुराना सवाल आया हुआ था, अब ये तीन चार नंबर का ही आएगा, तो बहुत ज्यादा हो जाएगा छह नंबर में दोनों बातें लिखना। ओके चलें जी आगे। आगे एक और सवाल आपको करवाने हैं, वो डिसीज्ड इंडिविजुअल का। हाँ क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री भी आया हुआ है ना। Under the provisions of Income Tax Ordinance 2001, state the situations where expenditure is required to be apportioned. वो तीन सिचुएशंस हैं। सिचुएशन से मुराद सर्कमस्टांसेस भी आ सकता है, कभी लिख लो सिचुएशंस का मतलब सर्कमस्टांसेस भी हो सकता है। बुक नहीं है तो क्वेश्चन तेईस लिख के रजिस्टर पे। तो कौन सी सिचुएशंस या सर्कमस्टांसेस हैं जिनमें आपको खर्च करना पड़ सकता है, अपोर्शन करना पड़ सकता है। अच्छा जी आगे चलो। डिसीज्ड इंडिविजुअल, क्वेश्चन 19 पढ़ो जी। Question 19, Ahmed is responsible for managing the property of his uncle who died on 5 फरवरी 2013। 5 फरवरी 2013 को अंकल की डेथ हुई है। आपको पता है 5 फरवरी 2013 टैक्स ईयर 2013 बनेगा? हाँ, इसके बाद 30 जून 2013 आ रहे ना, तो ये टैक्स ईयर 2013 बनेगा। The approximate worth of the property is 7 million. Approximate worth है प्रॉपर्टी की 7 मिलियन जो अंकल छोड़ के गए हैं। इन अगस्त 2013 नोटिस वाज सर्व्ड। अगस्त 2013 में एक नोटिस आया इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की तरफ से उसके अंकल के नाम, जिसमें टैक्स ईयर 12 के बारे में टैक्स मांगा गया है, पिछले साल के बारे में टैक्स मांगा गया है साढ़े आठ मिलियन का। तो जो बंदा जायदाद छोड़ के गया है 7 मिलियन, उसके वुरसा से टैक्स मांगा जा रहा है साढ़े आठ million. Advise Ahmed as regards the following. Ahmed को एडवाइस करें extent of Ahmed liability in respect of income earned by his uncle. Ahmed की क्या लायबिलिटी है, उसके अंकल ने 5 फरवरी 13 से पहले पहले जो भी इनकम कमा ली उसके लिए अहमद कितना लायबल हो सकता है।
भाई ऐसे तो ना करो, 7 मिलियन ये, हाँ, प-, प-, पहले, पहले आपको ये जवाब लिख के आना पड़ेगा। पॉइंट टू, सेक्शन 87 खोलो, point two, the liability of a legal representative, ये the liability of a legal representative shall be limited to the extent of deceased estate. In this case, deceased estate is of 7 million, tax demand is 8.5 million. Therefore, Ahmed will only be liable for a tax liability of rupees 7 million. Ahmed सिर्फ 7 मिलियन के लिए लायबल होगा, अहमद वो 8.5 के लिए लायबल नहीं होगा। क्लियर? ओके। अच्छा, इतना काफी है, बस पॉइंट टू लिखना है और ज्यादा तफसीलात में नहीं जाना। अच्छा, advise Ahmed as regards the following. Advise Ahmed as regards his obligations. Advise Ahmed as regards his obligations. उसकी जिम्मेदारियां क्या हैं relating to tax assessment proceedings, tax assessment cases pending arising against his uncle. तो बता दो कि अहमद की जिम्मेदारियां क्या हैं प्रोसीडिंग्स के बारे में। प्रोसीडिंग्स का लफ्ज लिखा हुआ है मेरे भाई यहां। प्रोसीडिंग्स कौन कौन सी प्रोसीडिंग्स? नंबर 1 जो पेंडिंग थी उसके मरने से पहले, नंबर 2 जो उसके मरने के बाद अराइज हो सकती हैं। बोलो जी कौन कौन सी प्रोसीडिंग्स के बारे में पूछ रहा है अहमद की लायबिलिटी, बताओ। थ्री ए भी लिख के आना पड़ेगा, उसमें पेंडिंग का जिक्र है, और थ्री बी भी लिख के आना पड़ेगा, उसमें अराइजिंग का जिक्र है। क्लियर? तो अब पॉइंट वन और फोर जो है ना, उसकी कोई जरूरत नहीं थी। पॉइंट वन लिखा हुआ है, पॉइंट फोर लिखा हुआ है, लीगल रिप्रेजेंटेटिव की डेफिनेशन, इनकी जरूरत नहीं थी। जितना पूछ रहा हो बस उसका बता के आएंगे। पॉइंट टू जवाब में दे के आना है और थ्री जवाब में दे के आना है बस। हाँ, अगर ये पूछता कि दो तीन लोगों ने पैसे मांगे हैं, पहले किसको देंगे, तो फिर टू ए लिख के आते, वो तो मांगा ही नहीं उसने। ओके, अच्छा, अब आप क्वेश्चन टेन कर लेना, question ten homework, question 9 भी होमवर्क में लिख लो, क्वेश्चन 9 10।
और 28 और 27, ठीक है, 28 और 27 मुझे कल याद कराना, डिस्कस करने हैं, भूल तो नहीं जाओगे? लिख लिए सारे? दोबारा आप तो मुझे भूल गए हैं। 27 28 तो लिख लो ना बस अब, और 9 10 शायद कहा था, हाँ 9 10, ओके। चलें जी आगे, वापस आ जाएं जी किताब पे। Fair market value, fair market value में क्या आ रहा है भाई? फेयर मार्केट वैल्यू क्या होती है? बस बाजार में जो कीमत है चीज की। लेकिन फेयर मार्केट वैल्यू प्रॉपर्टी की भी हो सकती है, किराए की भी फेयर मार्केट वैल्यू होती है, सर्विसेज की भी फेयर मार्केट वैल्यू होती है। तो किसी भी चीज की प्राइस जो मार्केट में अवेलेबल है, that is fair market value. The fair market value, the fair market value of any property और एनी रेंट और एनी एसेट और एनी सर्विस और एनी बेनिफिट और एनी बेनिफिट, परक्विजिट बेनिफिट होता है, at a particular time shall be the price which will ordinarily be fetched. Fetch का मतलब होता है रिसीव करना। Which will, which will ordinarily be fetched on sale or supply in the open market. अगर आप उस चीज को ओपन मार्केट में बेचो तो कितने की बिक जाएगी? Clear? It is called as fair market value. नीचे एग्जांपल पढ़ लो और बताओ फेयर वैल्यू क्या है। The fair market value of any property or rent, asset, service, benefit or perquisite at a particular time shall be the price which will ordinarily be received on sale or supply in open market price. इसमें क्या है फेयर वैल्यू? आमिर ने कंप्यूटर लिया 70,000 का और अंजुम को बेच दिया, जिस वक्त उसकी डब्ल्यू डी वी थी 40,000। डब्ल्यू डी वी पता क्या होती है? डेप्रिसिएशन वगैरह माइनस करके जो डब्ल्यू डी वी आती है, लेकिन बाजार में ये 42,000 का है। तो बताओ इसकी फेयर वैल्यू फिर क्या होगी? 42,000 पॉइंट टू।
The fair market value, भाई एक दस पे जाएंगे हम। The fair market value shall be determined ignoring any restriction on transfer और ignoring the fact that it is not convertible to cash. अच्छा, ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है, पॉइंट टू, ये जरा समझो। ये दो प्लॉट हैं, एक लाल है प्लॉट ए और एक ग्रीन है प्लॉट बी। ये दोनों बिल्कुल एक साथ हैं, दरमियान में बस सड़क है, आमने सामने है, दस मरले के हैं, सब सब कुछ सेम है। प्लॉट बी पे ना हुकूमत ने एक रिस्ट्रिक्शन लगा दिया है कि यार हो सकते हैं हम सड़क इस साइड पे एक्सटेंड करें, तो फिर प्लॉट बी पे हुकूमत ने एक ट्रांसफर पे रिस्ट्रिक्शन लगाई हुई है कि जरा इसको बेचो मत अभी। तो इसलिए प्लॉट ए की जो प्राइस चल रही है मार्केट में वो चल रही है पचास लाख फेयर वैल्यू, लेकिन क्योंकि प्लॉट बी में रिस्ट्रिक्शन लगी हुई है, कोई रिस्ट्रिक्शन हुकूमत ने लगाई हुई है इसके ऊपर कि इसको आप बेच नहीं सकते फिलहाल, तो प्लॉट बी की कीमत कोई लगाने भी आता है तो तीस लाख, चालीस लाख, पचास लाख, और सॉरी निकल गया मैंने तीस लाख, तो प्लॉट बी की कोई कीमत लगाने भी आता है तो वो तीस लाख लगाता है, कहते हैं इस पे क्या है, रिस्ट्रिक्शन है। ओके, अब लॉ मेकर क्या कहता है कि किसी भी वक्त आपसे हुकूमत पूछे ना आपकी जायदाद की कीमत क्या है, वैसे ना हुकूमत आपकी जायदाद की वर्थ जानना चाहती है, तो कहते हैं इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस में मैं इस बात को इग्नोर कर दूंगा कि आपकी जायदाद पे कोई रिस्ट्रिक्शन लगी हुई है। आप अगर मुझे फेयर वैल्यू बताओगे तो मुझे बताया करो कि आपकी चीज पर रिस्ट्रिक्शन के अलावा फेयर वैल्यू क्या है, ताकि ओवरऑल इलाके में मैं अपनी असेसमेंट कर सकूं कि चीजों की फेयर वैल्यू क्या चल रही है। तो इसकी न्यूमेरिकल इंप्लीकेशन आपके सिलेबस में नहीं है क्योंकि इसके अंदर कुछ पेचीदगी है इस बात में, वो सीए फाइनल में होगी। तो बस थ्योरी की हद तक एक कॉन्सेप्ट याद करो, क्या अगर किसी प्रॉपर्टी पे कोई रिस्ट्रिक्शन लगी हुई है और पेपर में आ जाए बताओ इसकी फेयर वैल्यू क्या है, तो प्रॉपर्टी डीलर की दुकान पे तो इसकी फेयर वैल्यू तीस लाख मिलेगी आपको, लेकिन from the tax point of view आपने इसकी फेयर वैल्यू लेनी है पचास लाख। ये तीस लाख प्रॉपर्टी डीलर की दुकान पर आपको वैल्यू इसकी लग रही थी, लेकिन जब आप टैक्स वालों को बताओगे तो टैक्स रूल्स के मुताबिक इसकी फेयर वैल्यू होगी पचास लाख। अब आप नोट कर सकते हो, कर लो नोट, टैक्स रूल्स के मुताबिक इसकी फेयर वैल्यू पचास लाख है।
ओके, चलें जी आगे पढ़ो, ये बात क्या लिखी हुई है। The fair market value shall be determined ignoring any restriction on transfer. Fair market value निकालते हुए क्या इग्नोर कर दिया जाएगा? कि रिस्ट्रिक्शन लगी हुई है, ये इग्नोर कर दिया जाएगा कि रिस्ट्रिक्शन लगी हुई है। क्लियर? चलो आगे। Okay, the fair market value shall be determined ignoring the fact that it is not convertible to cash. Um, आपको पता है आमतौर पे चीजें कन्वर्टेबल टू कैश होती हैं। आप गाड़ी बाजार में ले जाओ तो you can convert it in cash easily. आप मोबाइल बाजार में ले जाओ, कंप्यूटर अपना लैपटॉप बाजार में ले जाओ, you can convert it in cash easily. Honda Atlas car वाले जिस मशीन से होंडा सिटी बनाते हैं गाड़ी, वो मशीन बाजार में ले जाएँ, it is not easily convertible to cash. हत्ता कि टोयोटा वाले भी उसको नहीं लेंगे, आम लोग तो वैसे ही नहीं लेंगे उस मशीन को, कहेंगे हमने क्या करना है, हमें तो गाड़ियाँ बनानी नहीं आती। जो चीजें कन्वर्टेबल टू कैश नहीं होती ना, हमारा लॉ मेकर कहता है कि उनकी भी फेयर वैल्यू मुझे निकाल के दो। अब उनकी फेयर वैल्यू निकलती कैसे है, ये एक अलग बहस है। वी आर वेरी लकी कि ये भी हमारे स्कोप में नहीं है। उनकी फेयर वैल्यू भी हमें जबरदस्ती निकालनी पड़ेगी। उसके तरीके क्या होते हैं? उसके तरीके यार छोड़ो क्या होते हैं, ऐसी किताबों में कुछ लिखे हुए हैं कि अंदाजा लगा लो उस मशीन से फ्यूचर में कितने यूनिट्स बन सकते हैं, फिर उनसे क्या चीज आ सकती है, या होता है कि बाहर के मुल्क में जाके इसकी वैल्यू लगवा लो, कुछ ना कुछ करो वैल्यू लगवाओ, या खरीदा कितने का था, आज उस जैसी मशीन पुरानी हो जाए तो कितने की, इस किस्म की कुछ तफसीलात हैं। But we are very lucky कि वो हमारे स्कोप में नहीं है, इससे रिलेटेड रूल्स हमारे स्कोप में नहीं है, फेयर मार्केट वैल्यू से रिलेटेड। तो लेकिन प्लीज थ्योरी की हद तक ये बात याद रखो, fair market value shall be determined, fair market value निकाली जाएगी इग्नोरिंग द फैक्ट, ये फैक्ट इग्नोर करते हुए कि ये कैश में कन्वर्टेबल नहीं है, ये कैश में कन्वर्टेबल नहीं है, ये बात इग्नोर कर दी जाएगी। यानी किसी ना किसी तरह आप लिखें उर्दू में, किसी ना किसी तरह टैक्स वालों को हमें ये कैश में कन्वर्ट करके देनी पड़ेगी इसकी वैल्यू, किसी ना किसी तरह टैक्स वालों को कैश में कन्वर्ट करके ये वैल्यू देनी पड़ेगी। ओके, आगे चलो। अच्छा, ये ऑफिशियल गजट एक दिन मैंने बात की थी। ऑफिशियल गजट ना एक सफ़ा सा है जो हुकूमत प्रिंट करा के अपनी वेबसाइट पे अपलोड कर देती है। इसमें सिर्फ इनकम टैक्स की डिटेल्स नहीं होती, इनमें और बहुत पाकिस्तान के जो वैल्यूज़ हैं चीज़ों की और रूल्स और प्रोसीजर्स वो बहुत सारे मेंशन होते हैं। ऑफिशियल गजट हुकूमत का एक ऑफिशियल डॉक्यूमेंट है। अच्छा, कई दफ़ा ऐसा होता है यार कि कुछ प्रॉपर्टीज़ की फेयर वैल्यू इजीली एसरटेन नहीं हो पाती, कुछ प्रॉपर्टीज़ की फेयर वैल्यू इजीली एसरटेन नहीं हो पाती। मिसाल के तौर पे कोई रेगिस्तान के अंदर आपका घर है, वहां पे आपने जो है वो बड़ी हिम्मत करके कोई बंगला बना लिया, पास पास झोंपड़ियां थीं, आपने कहा इनकी मदद कर दिया करूंगा, तो वहां जाके मैं कुछ दिन गुजार आया करता हूँ। तो आपका जब बंगला हुकूमत की नज़र पड़ा तो हुकूमत ने कहा यार इसकी तो फेयर वैल्यू होनी चाहिए कोई ना कोई, तो हमें पता होनी चाहिए, कल कलां को आप बेच भी सकते हो। तो कुछ इलाके ऐसे होते हैं जहां प्रॉपर्टी डीलर्स की दुकानें वगैरह नहीं होती, तो फिर वहां पे फेयर वैल्यू कैसे डिटरमिन होगी? तो कहते हैं उसमें ना अक्सर बोर्ड ने ऐसे इलाके आइडेंटिफाई कर लिए हैं, फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने, और उन इलाकों की जो प्राइसेस हैं वो federal board of revenue official gazette में हर साल छाप देता है, प्रिंट कर देता है कि फलां इलाके में फलां मरला इतना चल रहा है आजकल। तो वो जो बोर्ड ने फेयर वैल्यू डिटरमिन किया ऑफिशियल गजट में, फिर वो ले लो, जहां प्रॉपर्टी डीलर्स की दुकानें नहीं है वो ले लो। अगर आपका ऐसे इलाके में है वो रिहाइश, ऐसे इलाके में घर है जहां बोर्ड ने भी फेयर वैल्यू नहीं बताई और प्रॉपर्टी डीलर की दुकानें भी नहीं है, फिर बड़ा आसान सा काम है। फिर ये करो कि वहां जब आप जायदाद लेते हो ना, तो आप पता चलाओ जाके कि वो जायदाद हुकूमत के किस दफ्तर में जाके आप अपने नाम लगवाते हो, रजिस्ट्री, रजिस्ट्री कहते हो जिसे, तो उस दफ्तर में चले जाओ, उस दफ्तर वाले से जाके बंदे से पूछ लो यार इसकी इधर क्या प्राइसेस की चल रही हैं आजकल, क्या फेयर वैल्यू है, फिर उनकी बताई हुई प्राइसेस पर रिलाई कर लो। अब जरा तरतीब सुन लो, तरतीब क्या होगी? प्रॉपर्टी डीलर्स हैं, यानी जिसको मैंने ओपन मार्केट कहा था, ओपन मार्केट, ओपन मार्केट है प्रॉपर्टी, इधर ये देखो ओपन मार्केट, प्रॉपर्टी डीलर है, फिर तो कोई मसला ही नहीं। ओपन मार्केट में जो प्राइस चीज बेच के मिल सकती है दैट इज फेयर वैल्यू। लेकिन अगर प्रॉपर्टी डीलर वगैरह नहीं है और रेडीली प्राइस सर्टेन या मालूम नहीं हो पा रही, तो फिर फेडरल बोर्ड ने एक लिस्ट बनाई हुई है, उसमें जाके देख लो कहीं उसमें तो नहीं आपका घर आ रहा उस इलाके में।
वेल एंड गुड उधर है। अगर उधर भी नहीं आ रहा, प्रॉपर्टी डीलर भी नहीं है, फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के जो बताए हुए इलाके हैं उनमें भी नहीं आ रहा, फिर आखिरी फिल्टर लगाओ। आखिरी फिल्टर क्या है तीसरे नंबर पे, आप ऐसा करो उस इलाके में आप जाके पता कर लो कि कहाँ पे जाके लैंड बिल्डिंग वगैरह लोग अपने नाम रजिस्टर करवाते हैं, लैंड रजिस्टर होती है, तो वो जो लैंड रजिस्टर करवाने वाला इलाका है ना, वहाँ जाके आप अपने आप को जाके, अ, पूछ लो कि इसकी फेयर वैल्यू क्या है। टैक्स अथॉरिटीज उस फेयर वैल्यू को फिर मानेंगी। पॉइंट थ्री और फोर, असल में ये पॉइंट वन के कंटिन्यूएशन में आगे लगेगा, लेकिन ये पॉइंट थ्री और फोर सिर्फ प्रॉपर्टी के लिए है, प्रॉपर्टी के लिए। Where the price is not ordinarily ascertainable, the board may, federal board may by notification in official gazette determine the fair value of immovable property. तो बोर्ड बता देगा फेयर वैल्यू क्या है। And, uh, where the fair value of any immovable property of an area has not been determined by board, और जहाँ बोर्ड भी ना बताए, यानी आपने देखा बोर्ड ने मेरी प्रॉपर्टी की फेयर वैल्यू उस इलाके की बताई नहीं है, बोर्ड ने भी नहीं बताई नहीं, फिर क्या करें? एज अबव, जैसे कि ऊपर बोर्ड से उम्मीद थी बताएगा। The fair value of such immovable property shall be assumed, deemed का मतलब क्या होता है? Shall be assumed to be the value fixed by district officer revenue. वही, वही जो बंदे उधर बैठे होते हैं, रजिस्ट्री वगैरह जमीन आपके नाम कर रहे होते हैं, और प्रोविंशियल अथॉरिटी और any other authority authorised in this behalf, जो कि इस बिहाफ में जिसको इजाजत मिल गई हुई है, for purposes of stamp duty, ताकि वहाँ पे जो स्टैंप ड्यूटी आप अपने नाम रख, लगवाते हैं तो उस एतबार से आप उसको देख लें। क्लियर? तो ये फेयर वैल्यू के ऊपर डिस्कशन थी हमारी। आगे चलें। Recouped expenditure, that's very interesting. Recouped expenditure, recouped expenditure की कोई मिसाल दो मुझे। रिकूप्ड एक्सपेंडिचर की जो इंट्रो की क्लास में पढ़ी हो, खर्चा किया बाद में रिकवर हो गया, कोई मिसाल दो। हाँ, बैड डेट रिकवरी, खर्चा हुआ, डेटर पैसे लेके भाग गया, बाद में वो डेटर पैसे दे गया, इसे कहते हैं bad debt recovery. Recouped expenditure, तो रिकूप्ड एक्सपेंडिचर का मतलब लिखें, खर्चा हुआ और बाद में रिकवर हो गया।
अब मुझे बताओ कि अगर खर्चा हो जाए और बाद में रिकवर हो जाए तो हम क्या रूल लगाएं? पढ़ो जरा ये एग्जांपल नीचे। Rise got repaired its AC for 7000 in tax year 2010। Rise ने 7000 रुपए का एसी रिपेयर करवाया 2010 में। बोलो जी 2010 में क्या एंट्री की होगी? एक्सपेंस डेबिट और कैश क्रेडिट 7000 से। The service provider realised in अगला साल that he has charged rupees 2000 excess to Rise. Service provider ने अंदाजा लगाया कि यार मैंने तो राइज को ज्यादा पैसे ले लिए हैं राइज से, तो राइज से मैंने ज्यादा पैसे ले लिए हैं 2000 रुपया। So he return the amount immediately. कितनी? 2000। 2000 उसने ज्यादा ले लिए। अगले साल मुझे बताओ आपके पास इनफ्लो हो रहा होगा, आउटफ्लो, पैसे आ रहे होंगे जा रहे होंगे? इनफ्लो। कैश कितना आएगा? 2000। आप क्रेडिट किसे करोगे? उसी एक्सपेंस को कर लो, लेकिन बेहतर है यार समझने के लिए ना हम इनकम, इनकम रिकॉर्ड कर लिया करेंगे। ये हमारी खुशी है ना, आपको पता है खर्चे कम होना भी एक खुशी होती है। तो जरा देखना इधर एक फीलिंग आपको आएगी, expense is recovered, is received back, it is called as recouped expenditure. Expenditure is recouped. तो बता दो भाई, अगर एक्सपेंडिचर रिकूप हो जाए तो कहां जाएगा? इनकम में। बार बार बोलो, एक्सपेंडिचर रिकूप हो जाए, घर में बोलें कोई नहीं, ऊंची ऊंची बोलें, पता चल जाए घर वालों को सीए करें। अ, एक्सपेंस अगर रिकवर हो जाए तो कहां जाएगा?
इनकम।
इनकम में। एक्सपेंस जब रिकवर हो जाए तो इनकम में जाएगा। Answer, the recouped amount shall be included in income of rupees 2000 in tax year 2011 by Rise, chargeable under the head income from business. इसका पता है क्या कॉन्सेप्ट है? अगर वो खर्चा बिजनेस के लिए किया था तो उसकी जब रिकवरी हो गई वो भी बिजनेस में ही डालेंगे आप। आप पढ़ें, in case of subsequent recoupment of any expenditure, जब सब्सिक्वेंटली कोई एक्सपेंडिचर रिकवर हो जाए या लॉस रिकवर हो जाए, ये पढ़ा हुआ है इंट्रो में, मेरा नहीं ख्याल से आपने पढ़ा होगा, अ, वैसे आपने सुना होगा, आपका कोई स्टॉक चोरी हो जाए इंश्योरेंस कंपनी वाले पैसे दे दें, या ऐसे आपने सुना होगा सैलाब जदगान जलजला जदगान है दुकानदार, तो कोई दुकानदार बिजनेसमैन है उसकी दुकान पे सैलाब आ गया तो हुकूमत आपको पता है इमदादी इमदाद करती है हुकूमत, थोड़े थोड़े पैसे उनको दे देती है। तो इसको मेरे ख्याल से खर्चे की रिकवरी नहीं कहते, इसे कहते हैं लॉस की रिकवरी। दुकान पे सामान चोरी हो गया, लॉस हो गया, अ, जैसे हफीज सेंटर लाहौर में आपको पता है वहां आग लगी थी, तो हो सकता है हुकूमत ने दुकानदारों को कुछ करोड़, 2 करोड़, 3 करोड़ सारे दुकानदारों को कुछ बांट दिया हो बीच में। तो इस तरह कुछ, अ, हादसात हो जाएं तो कई दफा रिकवरी हो जाती है, हमें फॉरेन एड भी मिल जाती है कई दफा, तो वो इनकम होगी फिर हमारी।
तो बोलो खर्चा भी रिकवर हो सकता है और नुकसान भी रिकवर हो सकता है। लॉस, आग लग गई स्टॉक को, कुर्सियों को बिजनेस की आग लग गई। In case of a subsequent recoupment of an expenditure or loss in cash or kind, कई दफा आपको पता है अगला बंदा पैसे दे जाता है, कई दफा अगला बंदा कहता है यार मेरे से पैसे ना लो, ये एसी की रिपेयर वाला कहता है मेरे से पैसे ना लो, एक दो एसी आपको मुफ्त में रिपेयर कर देता हूं। तो कई दफा बेनिफिट इन कैश मिल जाता है, कई दफा बेनिफिट इन काइंड मिल जाता है। In case of subsequent recoupment of expenditure or loss in cash or kind, the recouped amount, recouped amount पता है 2000 है, shall be included in income under the relevant head. Relevant head कौन सा? In which it is for the tax year in which it is received. जिस साल ये आया उस साल इनकम में जाएगा। बोलो किस साल ये आया? 11 में। 10 में तो खर्चा हुआ था ना, रिकवर पैसे वापस कब हुए? 11 में। तो 11 में किसमें चला जाएगा? इनकम में चला जाएगा। In the year in which it is received, जिस साल ये रिसीव हुआ उस साल इनकम में चला जाएगा। ओके, आगे चलें। हाँ ये बड़ा मजे का है, करेंसी कन्वर्जन। करेंसी कन्वर्जन, अगली एग्जांपल स्पार्कल वाली है, वो बेशक छोड़ दीजिएगा, उससे मिलती जुलती बिजनेस में मैं एक एग्जांपल करवाऊंगा। करेंसी कन्वर्जन। अच्छा जी, every amount taken into account under this law, ordinance से क्या मुराद है? Law, income tax law. Every amount taken into account under this law shall be in rupees. Taken into account का मतलब लिख लो रिकॉर्डेड। टेकन इनटू अकाउंट का मतलब लिख लो recorded. Every amount taken into account यानी रिकॉर्डेड अंडर this law, इस लॉ के तहत शैल बी, बोलो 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 बोलो, हाँ, shall be taken into, taken into account का मतलब बताओ क्या है?
Recorded
Recorded under this law shall be in rupees. आप कोई भी अमाउंट इस लॉ में रिकॉर्ड करो, जनरल एंट्री करो, तो किस करेंसी में करनी चाहिए?
पैसों में रुपी
रुपीस में करनी चाहिए, जाहिर इसे तो ऑब्वियस सी बात थी। टेकन इनटू अकाउंट का मतलब होता है रिकॉर्डेड। लेकिन यार कई दफा ऐसा भी तो हो सकता है कि आप फॉरेन करेंसी में कोई चीज बाय करो, हो सकता है, तो फिर कन्वर्ट करना पड़ेगा।
तो कन्वर्ट
अच्छा, इसमें एग्जांपल पढ़ो नीचे। Mister Qasim purchased an imported car for US dollar पैंतीस हजार ऑन मार्च इकतीस दो हजार नौ।
कितने की?
पैंतीस
पैंतीस हजार डॉलर की। किस दिन बाय की गाड़ी? गाड़ी
इकतीस मार्च दो हज़ार
exchange rates on the relevant dates are as follows. कुछ रेलिवेंट डेट्स पे एक्सचेंज रेट है यार। एक तो इसने मार्च इकतीस के रेट दिए हैं, एक जून तीस के रेट दिए हैं। जून तीस के रेट तो परेशान करने के लिए दिए हैं। ईयर एंड के रेट हमें क्या करने, गाड़ी जिस दिन खरीदी उसी दिन के रेट रेलेवेंट होंगे ना। अच्छा, तो ईयर एंड के रेट तो परेशान करने के लिए दिए थे, गाड़ी जिस दिन खरीदते हैं ना उस दिन का रेट लगता है एक्सचेंज का। अब रेट दो दिए हुए हैं, ओपन मार्केट में इतना रेट है, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की वेबसाइट पे कुछ और रेट आ रहा है। बताओ क्या करें इसमें यार? ओपन मार्केट का रेट नहीं लेना, इसमें आपने ना स्टेट बैंक ऑफ वेबसाइट की पाकिस्तान का रेट लेना है। आमतौर पे ये सेम होते हैं, बहुत रेयर सर्कमस्टांस में डिफरेंट भी हो सकते हैं। इसमें आपने स्टेट बैंक की वेबसाइट वाला रेट लेना है, बस। क्लियर, बात खत्म। अब बताओ गाड़ी कितने पे रिकॉर्ड होगी? पैंतीस हजार डॉलर,
नहीं सर
एक डॉलर, एक डॉलर कितने के?
One zero two point one two point one
Rupees one zero two point one. बताओ जवाब क्या रहे?
Three five seven three five double zero.
तो गाड़ी पैंतीस लाख तिहत्तर हजार पांच सौ की पड़ी, thirty five lakh seventy three thousand five hundred की गाड़ी पड़ी। क्लियर? आप पढ़ लो पॉइंट टू को सवाल है तो पूछ लो।
No sir.
Where an amount is in a currency, जहां एक अमाउंट किसी करेंसी में है जो कि रुपीस के अलावा है, conversion shall be made at the State Bank of Pakistan rate prevailing at the date at which the amount is taken into account. Taken into account का मतलब लिखो recorded, recorded in books. हमारी अकाउंटिंग बुक्स में कब रिकॉर्ड होगी? टेकन इनटू अकाउंट का मतलब लिखो recorded in accounting books. Accounting books में रिकॉर्ड करो। क्लियर? तो अकाउंटिंग बुक्स में किस दिन रिकॉर्ड होगी?
जिस दिन ये टेकन इनटू अकाउंट यानी ट्रांजैक्शन हुई है ईयर एंड के मुताबिक रिकॉर्ड नहीं होगी। क्लियर? ओके। अच्छा जी, cessation of source of income, cessation of source of income से आपको क्या समझ आ रहा है? मतलब cessation of source of income बोलो।
कब रोकी, मतलब कब
Cessation of source of income, source of income का बंद हो जाना, बोलो सोर्स ऑफ इनकम का बंद हो जाना, सोर्स ऑफ इनकम का बंद हो जाना, cessation of source of income. ये देखो 2010 2011, यहां पे दुकान दुकानदार ने बंद कर दी। दुकानदार का नाम क्या है? बशीर दारुल माही। सुना हुआ है बशीर दारुल माही? नहीं सुना हुआ? बशीर दारुल दारुल माही क्या होती है? दा-, दारुल माही मछली। बशीर दारुल माही, बशीर मछली वाले ने दुकान 2010 में आप जाके मछली खाते थे सर्दियों में, 11 में आप मछली खाने गए तो पता चला दुकान बंद हो गई। अब बोलो क्या मैं कह सकता हूं cessation of source of income है? अच्छा, अब हुआ क्या कि 2012 में फर्ज करो आप 11 में गए थे दुकान बंद होने से पहले, और उसकी दुकान पे जाके मछलियां खाई और हाथ धोने के बहाने चुप करके, आप तो ऐसा करोगे नहीं लेकिन वैसे चलो, हाथ धोने के बहाने चुप करके, चुप करके निकल गए, चुप करके निकल गए, हाँ पैसे देखी जाएगी। 2012 में आपको फरिश्ते आए ख्वाब में और खूब ठुकाई की। हमने कहा यार है तो उल्टा पड़ गया है। आपने फौरन भागे भागे आपने कहा यार बशीर बशीर पैसे वापस करने आए हो, तो आगे लिखा होता दुकान खत्म हो चुकी है यहां से। 2012 में दुकान खत्म हो चुकी थी। ये भी एक तरह का ना बशीर के लिए अब रिकूप्ड एक्सपेंडिचर है। हाँ, ये भी बशीर के लिए रिकूप्ड एक्सपेंडिचर है, बैड डेट रिकवरी टाइप एक चीज है। तो आपने मछली खाई थी, पैसे नहीं दिए थे, लेकिन जब आप पैसे वापस करने गए तो दुकान बंद हो चुकी थी। तो मेरे भाई इसमें कोई मसला नहीं। ये सेक्शन पता है अलग क्यों बने? ताकि दुकान बंद होने के बाद वाला सिनेरियो अलग से कवर हो जाए, वरना actually it is also recouped expenditure. और इसका ट्रीटमेंट वही है जो थोड़ी देर पहले ऊपर पड़ा कि इधर बशीर भाई ने इसको खर्चे में डाल दिया होगा, उन्होंने कहा होगा मेरा तो नुकसान हो गया, बैड डेट, और इधर जब मिलेगा बशीर भाई की इनकम में जाएगा। आप बशीर भाई कहेंगे टैक्स वालों को, ना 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 ना, मैं इनकम में नहीं डालूंगा 2012 में, मेरा तो कारोबार ही बंद हो चुका है। हाँ पैसे दे दो मुझे कस्टमर, मैं अपनी जेब में डाल लेता हूं पैसे, बट अपनी इनकम में नहीं डालूंगा। टैक्स वाले कहते हैं एज्यूम कर लो तुम्हारा बिजनेस चल रहा है, ये देख लो ये लिखा हुआ है, एज्यूम कर लो तुम्हारा बिजनेस चल रहा है। तो 12 में, 12 में अगर रिकवरी हो जाए, रिकवरी मेड, ये रिकवरी कब हुई है?
ट्वेंटी बारह में।
यानी कि कारोबार बंद होने के बाद Recovery अगर हो जाए तो रिकवरी किसमें डाली जाएगी?
Yes sir.
बशीर की इनकम में। पढ़ो अब। अच्छा जी, Uh, if taxable income, if taxable source of income ceases to exist, if taxable source of income ceases to exist before, अच्छा अभी, अभी फिलहाल छोड़ो इन दो बुलेट्स को। If taxable source of income ceases to exist, then any subsequent benefit derived from it shall be taxable in normal way. बस इतना सा पढ़ो। If any taxable source of income ceases to exist, then any subsequent benefit from it shall be taxable in normal way. देखो इधर, if any taxable source of taxable source of income क्यों है? क्योंकि दुकान पे आपको पता है कि इनकम कमाते हैं तो टैक्स देना पड़ता है। If any taxable source of income ceases to exist, ये दुकान बंद हो जाए, then any subsequent benefit derived from it shall be taxable. Shall be taxable का क्या मतलब है?
Tax होगा।
इस पे टैक्स देना पड़ेगा in normal way, in normal way. वो जाके टेबल में देख लो क्या रेट बन रहा है, in normal way. Assuming that source has not ceased at the time income was derived. Assume क्या कर लो,
सोर्स सीज नहीं बंद नहीं हुआ।
सोर्स बंद ही नहीं हुई थी जिस वक्त इनकम कमाई है। ये दो बुलेट्स मैं बाद में समझाता हूं। सोर्स बंद ही नहीं हुई थी जिसमें इनकम कमाई है। चलें ये नोट करना है नोट कर लें और एक दफा अच्छी तरह पढ़ लें। जी भाई, तो अब ये दो पॉइंट्स हमारे रह गए, इन दो पॉइंट्स को कर लेते हैं। आ, If a taxable source of income ceases to exist, अगर एक टैक्सेबल सोर्स ऑफ इनकम बंद हो जाए, then any subsequent benefit, दोनों बुलेट्स छोड़ के, then any subsequent benefit derived from it shall be taxable in the normal way. Normal way से ये रिकवरी इनकम में डाली जाएगी। दस हजार लेके भागा था कोई बंदा, दस हजार इधर दे गया, ये इनकम में डाल दिया जाएगा दो हजार बारह में। Shall be taxable in the normal way assuming that source has not ceased. Assume किया जाएगा कि वो सोर्स बंद नहीं थी जिस वक्त वो इनकम कमाई। ओके, अच्छा मुझे ये बताओ कि ये जो रिकवरी हुई है ये कब कब हो सकती है? ये जो रिकवरी हुई है ये कब कब हो सकती है? क्या ये पॉसिबल है कि दो हज़ार ग्यारह में दुकान बंद हो और दो हज़ार बारह में रिकवरी हो? Is it possible? क्या ये भी पॉसिबल है कि ग्यारह में दुकान बंद हो और दुकान बंद होने के बाद ग्यारह के साल में ही रिकवरी हो जाए? तो दोनों ऑप्शंस उसने डिस्कस कर दी, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, दोनों की ट्रीटमेंट सेम है। अब थोड़ा सा ना इंग्लिश पे जरा आपने फोकस करना है। चाहे जिस साल दुकान बंद हो उसी साल रिकवरी हो जाए, बंद होने के थोड़े दिन बाद, या अगले साल रिकवरी हो, दोनों सूरतों में it is taxable in the normal way. If a source of income ceases to exist before commencement of year or during the year. अच्छा, रिकवरी कब हुई? बिफोर कमेंसमेंट ऑफ ईयर, इस ईयर से पहले दुकान बंद हो चुकी थी, और ड्यूरिंग the year या जिस साल दुकान बंद हुई उसी साल पैसे आ गए। तो ड्यूरिंग the year से क्या मुराद है कि ग्यारह में बंद हुई और ग्यारह में ही रिकवरी हो गई। और बिफोर कमेंसमेंट ऑफ ईयर का क्या मतलब है कि इस साल में रिकवरी हुई, इसके कमेंस होने से पहले पिछले साल ही दुकान बंद हो चुकी थी। ये जो ऊपर वाला एरो है, तो इसको ना मेरा मशवरा पता है क्या है, ये जो बुलेट्स है ना, थोड़ा सा ना बच्चों को आ, मैं अपना पास तजर्बा शेयर कर रहा हूँ, बच्चों को कई दफा इंग्लिश याद करने में ना मसला होता है, तो मेरा मशवरा है याद करने के लिए ना आप इन दोनों को अलग याद कर लीजिएगा। ये देखो, ये ब्रेड का ऊपर वाला पीस है, इधर वाला, ये डेढ़ लाइन नीचे वाला पीस है ब्रेड का। ये जो कबाब को मैंने सर्कल लगाया ना, कबाब को आप अलग से याद कर लेना। ऊपर नीचे से कई दफा बच्चे मिक्स करके पढ़ते हैं तो बच्चे ये कहते हैं सर हमें याद नहीं हो रहा, तो इसलिए पहले आप ऐसा करो सर्कल के अलावा वाला पढ़ो। If a taxable source of income ceases to exist, इधर का लफ्ज छोड़ दो अब, ceases to exist, then any subsequent benefit shall be taxable in the normal way. फिर मैंने याद करने के लिए क्या सजेशन दी है कि दरमियान वाली लाइन जो है वो आप याद कर लो, वो बड़ी आसान सी है। बिफोर कमेंसमेंट ऑफ ईयर और ड्यूरिंग the year. पिछले साल हो सकता है दुकान बंद हो गई और पैसे इस साल मिले हो, या इसी साल दुकान बंद हो गई और इसी साल पैसे मिले हो।
तो इन दोनों अल्फाज को ना अलग से याद कर लेना, लेकिन लिखना दरमियान में ही है। कॉन्सेप्ट आसान है। कॉन्सेप्ट तो समझ आ गया ना। दुकान इस साल बंद हुई, इसी साल पैसे आ गए, दुकान इस साल बंद हुई, अगले साल पैसे आ गए। अच्छा जी। Rules to prevent double derivation and double deduction double derivation की भी इजाज़त नहीं है डबल डिडक्शन की भी इजाज़त नहीं है। इसके लिए एग्जांपल करते हैं एक, बिल्कुल नई नई एग्जांपल इसके पीछे वाले एग्जांपल से कोई ताल्लुक नहीं है। 2018 और 2019 ठीक है? 18 में एंट्री आपने की डेटर डेबिट सेल क्रेडिट 19 में डेटर पैसे दे गया। इंट्रो पड़ी हुई है? क्या एंट्री होगी 19 में डेटर पैसे दे गया? कैश डेबिट सेल क्रेडिट दस रुपए से। क्या मैं सही कह रहा हूँ? क्या मैं सही कह रहा हूँ? ये सेल दो दफ़ा रिकॉर्ड, ये वही वाला डेटर पैसे देके गया।
नो सर।
वही वाला डेटर पैसे देके गया। मेरी जनरल एंट्री में गलती निकालो। ये 2018 का साल है।
दो हज़ार उन्नीस।
मैं दरमियान में ना लाइन लगा देता हूँ आपको, ग्रीन। ये 2018 का साल है या 19 का साल है? Debtor debit sale credit, cash debit sale credit. बताओ गलती क्या हुई है?
दो हज़ार उन्नीस में sir cash debit debtors credit.
हाँ 2019 में कैश डेबिट डेटर क्रेडिट होना चाहिए, वरना ये तो डबल रिकॉर्ड हो जाएगी। अभी हम जो सेक्शन पढ़ने लगे हैं, असल में ना क्रेडिट सेल रिकॉर्ड करना और डेटर से पैसे आना, ये अकाउंटेंट्स को बड़ी आसानी से समझ आ जाता है कि कैश डेबिट होगा और डेटर क्रेडिट होगा। लेकिन जो नॉन अकाउंटेंट्स थे ना, नॉन अकाउंटेंट जिन्होंने अकाउंटिंग पढ़ी नहीं होती थी, वो गलती कई दफा कर सकते हैं कि जब चीजें बेची तब भी सेल रिकॉर्ड कर ली, जब पैसे आए तब भी सेल रिकॉर्ड कर ली। ये अकाउंटेंट्स गलती नहीं कर सकते। तो आपके लिए ये कॉन्सेप्ट बड़ा आसान है कि एक दफा जब चीज सेल में डाल दी तो फिर सेल में नहीं डालना, डेटर कम करने हैं। लेकिन लॉ नॉन अकाउंटेंट्स के लिए भी बना होता है, ये लॉयर्स वगैरह इनके लिए भी लॉ बना होता है, तो इनको ना थोड़ा जरा रिमाइंड कराया जा रहा है, यार किसी सूरत में ना सेल दो दफा रिकॉर्ड ना कर लेना। मैंने आपको समझा दिया सेल गलती से क्यों दो दफा रिकॉर्ड हो जाती है। कई कुछ लोग गलती से चीजें बेचने पे भी सेल रिकॉर्ड कर देते हैं और जब अगला बंदा पैसे लेके आए फिर दोबारा सेल रिकॉर्ड कर देते हैं, तो इसकी इजाजत नहीं है। अब मेरे ख्याल से सही हो गया सब, मैंने सेल काट दिया। अगर मैं सेल ना काटता तो ये डबल डेरिवेशन हो जाती, डबल इनकम रिकॉर्ड हो जाती। आप पढ़ो, If any income is taxed on receivable base, बताओ डेटर को क्या कहते हैं? रिसीवेबल। टैक्स्ड का मतलब है सेल प्रॉफिट एंड लॉस में गई होगी, इनकम बड़ी होगी, टैक्स बड़ा होगा। अब जरा पढ़ना, इफ एनी इनकम, इनकम से हमारा सेल इज टैक्स्ड, इस पे टैक्स लग गया है, on receivable base, it shall not become taxable again on receipt base. It shall not be taxable again, दोबारा इस पे टैक्स नहीं लगाना, ऑन रिसीट बेस, जब मिल जाए तो मिलने पे दोबारा टैक्स नहीं लगाना। ठीक है, चलो जी नोट कर लो। भाई आपने कार्ड देने जाना है वापस, कर लिया, ऊपर लिख लिया सेक्शन 73। If any income is taxable, tax लग जाता है ना, आपको पता है सेल प्रॉफिट एंड लॉस में जाती है और उस प्रॉफिट में हमें हुकूमत को टैक्स देना पड़ता है। If any sale is taxable on receivable base, it will not be taxable again when received. देखो कैश मिल रहा है, when received, and vice versa. Similarly vice versa को छोड़े, ठीक है। एंड लाइकवाइज इसी तरह if any expenditure is deductible on payable base, it shall not become deducted when it is paid. इसी तरह खर्चे हैं, खर्चे अगर आपने पेएबल में डाल दिए तो जब पे करेंगे तो दोबारा आपने इसको रिकॉर्ड नहीं करना। चलो ये मैं कल बता दूंगा। ठीक है जी, खत्म करें। अस्सलाम वालेकुम।